कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बनाने वाले हैं जी गोभी के ज़बरदस्त से क्रिस्पी Snacks जो बन जाएंगे सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में। तो चलिए आइए जी करते हैं इन्हें बनाना स्टार्ट।
हाँ जी, तो यहाँ मैंने ग्रेट कर लिया है गोभी को, आप देख सकते हो बहुत बारीक बारीक लैशेस में करा है हमने ग्रेट। साथ में ले लिए हैं जी हमने कुछ पोटैटोज जो कि हैं हाफ के जी और बॉइल्ड भी, तो इनको कर लेंगे जी हम मैश अपने मिक्सचर के अंदर। हाँ जी, तो देखिए मैंने पोटैटो को भी जो है ना ग्रेट कर लिया लैशेस में, मैश भी कर सकते हैं आप, जैसे मैंने पहले भी बताया था। अब ऐड करेंगे जी हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट, जो मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून। साथ में ऐड करेंगे कुछ मसाले, मैंने ले लिया है हल्दी, लाल मिर्च, नमक वाइट और ब्लैक पेपर दोनों ले लिए हैं। साथ में ले लिया है काला नमक और वाइट पेपर भी लिया है हमने। साथ में लिया है यहाँ पे कबाब मसाला। इन सबको कर दूंगी जी ऐड। क्वांटिटी आप अपने सामान के हिसाब से ऐड कीजिएगा इस बार। और अब इसमें ऐड करेंगे जी हम कॉर्नफ्लोर को, जो कि मैंने लिया है वन बाउल। और थोड़ी सी क्रिस्पीनेस के लिए इसमें आ जाएगा जी अब टू टेबल स्पून चावल का आटा। और इस सब को करेंगे जी अच्छे से हम मिक्स। देखिए जी मिक्सचर हमारा कितने अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, मसालों की और सब चीजों की आपस में बहुत अच्छे से हो गई है फ्रेंडशिप। अब ऐड कर दूंगी इस पॉइंट पे जी फ्रेशली चॉप्ड कोरिएंडर को, जो कि इस रेसिपी की जान है एक तरह से कह सकते हो ना, बहुत जबरदस्त टेस्ट आता है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से कर लो सब्सक्राइब, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। हाँ जी, तो यहाँ हमने ऑयल को ऑलरेडी गर्म करने के लिए रखा हुआ था जी। अब अपने Snacks को करते जाएंगे इसके अंदर हम प्लेस। याद रखिएगा गैस की फ्लेम को ना मीडियम पर ही रखना है। थोड़ा सा ये फैलेंगे भी बट क्रंची बड़े जबरदस्त बनते हैं ना। ट्राई जरूर करना है आपने और कमेंट बॉक्स में बताना भी है ना कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। करती जा रही हूँ जी तेल में प्लेस और मीडियम फ्लेम पे इनको करेंगे क्रिस्पी क्रिस्पी।
हाँ जी, तो एक साइड हमारी हो चुकी है इसकी फ्राई, कर देते हैं शफल ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से हो जाए फ्राई। टाइम का हिसाब अपने हिसाब से देखिएगा, क्योंकि मैं अगर टाइम बताऊंगी तो वो बात हो जाएगी गलत। गैस की फ्लेम का भी और यूटेंसिल का भी बहुत इफेक्ट पड़ता है सेक लगने पर ना। तो ऐसे ही अभी हम इसे थोड़ा देर और फ्राई होने देंगे जी, थोड़ा सा ब्राउनिश कलर और आ जाएगा तो करेंगे प्लेट आउट। ये देखिए जी फ्राई हो चुके हैं बहुत ज़बरदस्त से हमारे जो गोभी के हम Snacks बना रहे हैं। इन्हें निकाल लेती हूँ जी एक प्लेट में। लग रहे हैं ना बहुत ही बेहतरीन से, ज़रूर ट्राई करना है आपने। मैं अगेन एंड अगेन कह रही हूँ, ये बेहतरीन से Snacks को ना आपके लिए बहुत ही हेल्दी Snacks है। बाकी को भी ऐसे ही करूंगी जी प्लेस इसके अंदर अपनी कढ़ाई के ना। शेप्स आप अपने हिसाब से कोई भी दे सकते हो, मैंने तो रफ आपको शेप बताई थी कि मैं ऐसी शेप का बना रही हूँ। और फ्लेम मीडियम पर रखोगे ना तो अंदर तक सिक जाएगा और ऊपर से क्रंचीनेस भी बहुत ज़बरदस्त आएगा। प्रेजेंट है जी आपके सामने हमारे गोभी के कोफ्ते, जो हमने गोभी के Snacks बनाए हैं। सर्व किया इन्हें रेड इमली की खट्टी चटनी के साथ, प्लस में कोरिएंडर लीव्स भी स्प्रिंकल की हुई है, आपको दिख ही रहा होगा। बहुत ही क्रंची और टेम्पटिंग बने हैं। Must try this recipe and comment section में बताना मत भूलिएगा कि ये आपको कैसे लगे हैं। Thank you so much for watching.